नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24।
नमस्कार, मैं स्नेहा मनोज और आप देख रहे हैं ek news 24।
आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री Chirag Paswan और उनके प्रिय चाचा पशुपति पारस दोनों के बीच लड़ाई थमने को नाम नहीं ले रही थी, लेकिन इस बीच पशुपति पारस को लगातार कई बड़े झटके मिले। सबसे बड़ा झटका उनका आवास खाली करने का, जो 13 नवंबर की तारीख थी, जिस दिन उनको आवास खाली करने के लिए बड़ी लेटर जारी हुई थी, जिसे लेकर पशुपति पारस काफी चिंतित हुए थे। लेकिन अगर पिछले दिनों की बात की जाए तो पशुपति पारस का कद्दावर बीजेपी के नेताओं के साथ मिलना जुलना और बड़े-बड़े पदों की घोषणा करना काफी बड़ी बात हो गई थी, लेकिन अचानक ये फेरबदल ऐसा क्यों? स्नेहा, क्या लगता है आपको?
देखिए प्रिया, पशुपति पारस का जो बंगले और आवास का जो मामला था वो लंबे अरसे से लटका हुआ था। और बात करें Chirag Paswan और पशुपति पारस की, तो दोनों चाचा भतीजे के बीच राजनीतिक रंजिशें तो हैं ही, लेकिन पारिवारिक रंजिशें भी लंबे समय से देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से तमाम तरह की जो बातें हैं वो निकल करके सामने आती है।
जी। जी बिल्कुल।
अब नया मामला ये है कि आखिरकार Chirag Paswan ने अपने चाचा का आवास खाली करवा दिया है, चाबी भी उन्होंने ले रखी है। तो देखिए 13 नवंबर का वो डेट था जब आधिकारिक तौर पर पशुपति पारस से ये लास्ट डेट दिया गया था कि इतने दिन तक आपको अपना आवास खाली करना है, लेकिन उसके पहले ही पारस ने 11 तारीख को ही अपना आवास खाली कर दिया था। उसके बाद देखिए ये जो मामला है तमाम तरीके से मीडिया में आ रहा था। अब Chirag Paswan का ये कहना है कि उन्होंने अब सीधे तौर पर शायद अपने चाचा से वो बदला ले लिया है जो दो साल पहले मीडिया में आया था, जिस तरीके से पशुपति पारस और Chirag Paswan की जो लंबी लड़ाई थी, पारिवारिक रंजिश कह ले, राजनीतिक रंजिश कह ले, वो देखने को मिल रही थी। तो अब पारस ने अपना बंगला खाली कर दिया है। अब देखिए आधिकारिक तौर पर Chirag Paswan के पार्टी एलजेपीआर को वो बंगला आधिकारिक रूप से मिल गया है।
जी।
प्रिया
जी, साफ तौर पे देखा जाता है कि Chirag Paswan की आज कदम आवास में पड़े हैं, यानी जो Chirag Paswan चाहते थे वही हुआ। Chirag Paswan लगातार मीडिया कर्मियों से बातचीत के दौरान भी खुलासे करते रहे कि चाचा रिश्ते हैं लेकिन दिल से चाचा नहीं मानते हैं, क्योंकि पशुपति पारस और Chirag Paswan की अनबने लगातार चलती रहती है और खासकर ये सुर्खियों में भी बनी रहती है, सोशल मीडिया में भी, और मीडिया लगातार इन बातों को लगातार चलाती है। लेकिन इस बीच जो सबसे बड़ी बात हो गई कि Chirag Paswan आज उस जगह पर पैर रखे हैं जहां पशुपति पारस अक्सर बैठक किया करते थे, बड़ी-बड़ी मीटिंग बुलाया करते थे, यहां तक कि बिहार के मुख्यमंत्री खुद उस आवास पर मीटिंग के लिए जाया करते थे। लेकिन आज Chirag Paswan वहां जाते हैं, वहां पे लोग काफी उनका स्वागत करते हैं, मालार्पण देखते हैं, मिठाई की डिब्बी देखती है, दिखती है। तस्वीरों के माध्यम से हम आपको दिखाएंगे वहां का नजरिया भी कि किस तरह से Chirag Paswan खुशी नजर आ रही है, उनके चेहरे पर चमक नजर आ रही है कि जो वो चाहते थे वही हुआ। सबसे पहले तस्वीरों के माध्यम से हमने आपको दिखाया कि Chirag Paswan के वहां जाते ही मिठाइयों के डब्बे खुल जाते हैं, मिठाइयों के भंडार लग जाते हैं। लेकिन इस बीच सबसे बड़ी बात और बड़ा झटका मिला है किसी को तो वो है पशुपति पारस। पशुपति पारस ने हालांकि जहां 13 नवंबर को खाली करना था, वहां 11 नवंबर यानी दो दिन पहले ही आवास खाली कर दिए और आवास खाली करने के जस्ट एक दिन बाद ही Chirag Paswan वहां मौजूद हो जाते हैं। अक्सर Chirag Paswan तो मौजूदा जगह पर नहीं उपस्थित रहते हैं, लेकिन जैसे ही पशुपति पारस का ये आवास खाली रहता है तो Chirag Paswan अपना आगमन जरूर दिखाते हैं। इसे भी राजनीतिक या फिर कहा जाए तो रंजिशों से हम देख सकते हैं। क्या लगता है स्नेहा?
देखिए प्रिया, अगर पशुपति पारस की बात की जाए तो वो उस आवास, सरकारी आवास पर वो पिछले 40 वर्षों से रह रहे थे।
जी।
कहा जा रहा था कि रामविलास पासवान ने उस कार्यालय को, उस आवास को अपने पार्टी के कार्यालय को स्थापित करने के लिए लिया गया था, लेकिन उसके बाद चाचा पारस लगातार उस घर में, उस आवास में 40 वर्षों से अपने परिवार के साथ रहते आ रहे थे। अब नोटिस जारी किया गया था कि अब पशुपति पारस को उस आवास को खाली करना है। और देखिए इसमें कहीं ना कहीं Chirag Paswan का लंबा हाथ है, क्योंकि देखिए अगर दो साल पहले की बात की जाए तो जिस तरीके से रामविलास की पार्टी में टूट हुई थी, जिस तरीके से Chirag Paswan और पशुपति पारस अलग-अलग हो गए थे, दो गुट में ये पार्टी बट गई थी, उस उस समय से ये मामला सामने आया था।
जी। बट गई थी बिल्कुल।
और जिस तरीके से Chirag Paswan का दिल्ली वाला आवास खाली करा दिया गया था, जिस तरीके से रामविलास की फोटो बाहर सड़कों पर फेंक दी गई थी, जिस तरीके से उनको अपमान झेलना पड़ा था, और चिराग ने साफ तौर पर सामने आके ये भी बात कही थी कि मेरा अपमान हुआ है, जिसका पूरा विरोध किया था उन्होंने और सीधे तौर पर निशाना अपने चाचा को बनाया था। तो अब देखिए, अब राजनीति करवट ली है, अब Chirag Paswan ने जो भी खोया था अब सब कुछ पा लिया है, आवास अपने नाम कर लिया है, अब आधिकारिक तौर पर वो आवास भी अब उनके नाम हो गया है।
जी। जी।
कई तरीके के मुद्दे देखने को मिल रहे हैं, लेकिन उन सब के बीच एक बड़ा सवाल है प्रिया, जो उठ करके निकल करके सामने आ रहा है कि दोनों ही दल, चाहे हम एलजेपीआर की बात कर ले या फिर आरएलजेपी की बात कर ले, दोनों ही दल मान्यता प्राप्त दल है, तो ये किस आधार पर एक दल का कार्यालय खाली करवा के दू, दूसरे दल को देना, ये किस आधार पर हो रहा है?
जी।
क्योंकि देखिए बयान भी आया था एलजीपीआर की तरफ से, कहा जा रहा था कि भवन निर्माण विभाग की तरफ से जो बयानबाजी चल रही है वो उस, उसका कोई आधार नहीं है, क्योंकि किस आधार पर आप एक पार्टी से कार्यालय लेकर के दूसरे पार्टी को दे रहे हैं, इसकी आधारशिला आखिर क्या है?
देखिए, जी बिल्कुल। देखिए, ये साफ तौर पे इन्हीं बातों को साझा करता है जिस तरह से केंद्रीय मंत्री Chirag Paswan मोदी के हनुमान कहे जाते हैं, बीजेपी के काफी पास नजर आते हैं, एनडीए के साथ में कदम से कदम मिलाकर चलते रहते हैं। चाहे एनडीए के प्रत्याशियों के लिए कभी जमीनी स्तर पर जाकर जनसभा से संबोधित करना हो, अक्सर Chirag Paswan को देखा जाता है। लेकिन यहाँ बात आ जाती है पशुपति पारस का। आपको याद होगा स्नेहा कि हाल ही के दिनों में Chirag Paswan बीजेपी के अहम फैसले पर नाराजगी जताते रहे। इस बीच पशुपति पारस का कद्दावर नेताओं के साथ मुलाकात हुआ बीजेपी के, जिस दौरान ये भी बातें खुलकर सामने आ रही थी कि अब पशुपति पारस को राज्यपाल बनाया जाएगा, बड़े उच्च, उच्च स्तर पर उन्हें पौदान दिया जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
जी।
यहाँ तक कि Chirag Paswan लाइन पर आ गए, Chirag Paswan बातें समझने लगे, बीजेपी के हामी में हामी भरने लगे, फिर पशुपति पारस को साइड कर दिया गया। यानी यहाँ साफ तौर पे दिख रहा है कि अब जो बड़े चेहरे हैं और बड़ी पार्टियां हैं वो Chirag Paswan के इशारों पर चलती है या फिर Chirag Paswan जैसा कर, कहते हैं वैसा वो करती है, क्योंकि यहाँ रिजल्ट देखने को मिल गया है। पशुपति पारस का आवास खाली करा दिया गया है और आवास खाली करते ही Chirag Paswan के नाम पर वो आवास दर्ज करा दिया गया है। ये कहीं ना कहीं बड़ी बातों को सामने लाता है। चाहा जाए तो वो आवास किसी और भी मंत्री को मिल सकता था, लेकिन Chirag Paswan ही क्यों?
देखिए यही तो बात है प्रिया, क्योंकि देखिए आवास खाली करा दिया गया, ये मुद्दा तो है ही, लेकिन आप ये मत भूलिए कि लोकसभा चुनाव में 2024 के लोकसभा चुनाव में एक भी सीट आरएलजेपी को नहीं दी गई और अब ये मामला आया आवास का, तो देखिए समीकरण बैठ रहे हैं, एक के बाद एक घटनाएं हो रही है जो कहीं ना कहीं ये जाहिर कर रही है कि किस तरीके से आरएलजेपी पार्टी जो है वो एनडीए से कटती नजर आ रही है।
जी। जी।
और देखिए अब मीटिंग भी होने वाली है, पशुपति पारस ने अपने आवास पर मीटिंग बुलाई है, 19 तारीख को मीटिंग होने वाली है जिसमें साफ तौर पर यह जाहिर किया जाएगा। और अंदर खाने से प्रिया ये भी खबर आ रही है कि शायद अब पशुपति पारस एनडीए को छोड़ भी सकते हैं।
जी, हो भी सकता है कि पशुपति पारस जो है वो एनडीए को छोड़ दे, क्योंकि इस तरह की बातें खुलकर सामने आ रही थी जब खुद पशुपति पारस लगातार कहते रहते थे मीडिया कर्मियों के समक्ष में कि मैं एनडीए का हिस्सा हूं, लेकिन एनडीए के हिस्सा होने के बावजूद भी पशुपति पारस को वो जगह, वो ओहदा नहीं मिल पाया जो Chirag Paswan को मिलता रहा है। और इन्हीं बातों पर कहीं ना कहीं पशुपति पारस को बड़ा झटका मिला है। हो सकता है पशुपति पारस अपनी खुद की पार्टी अब शुरू करें और पूरे मजबूती के साथ, नए चेहरे के साथ, और कहा जाए तो बड़े दमखम के साथ अब देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि पशुपति पारस खामोश है, शांतिपूर्वक है। कहा जाए तो जहां 13 नवंबर को आवास खाली करना था, वहां 11 नवंबर को शांतिपूर्वक आवास खाली कर दिए। ये साफ तौर पे जाहिर होता है कि पशुपति पारस अंदर खाने बहुत बड़ी बातें और अपनी बातों के अंदर कहा जाए तो बड़ी कोई सच्चाई छिपाए बैठे हैं।
इसके साथ साथ प्रिया अगर बात की जाए नीतीश सरकार की जो मीटिंग बुलाई गई थी, नीतीश ने जो मीटिंग बुलाई थी जिसमें एनडीए के सभी घटक दलों को बुलाया गया था, लेकिन पशुपति पारस की पार्टी आरएलजेपी को नहीं बुलाया गया था, तो इसके पीछे यही कारण सामने आ रहा है कि कहीं ना कहीं एनडीए से अब पशुपति पारस छटते नजर आ रहे हैं।
जी। बिल्कुल। ये साफ तौर पे जाहिर होती है क्योंकि नीतीश कुमार भी इन बातों को समझते हैं कि Chirag Paswan मोदी के हनुमान है और इन दिनों मोदी के साथ सबसे ज्यादा नजदीकियां बढ़ी है तो वो है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की, केंद्रीय मंत्री Chirag Paswan की। तो सीएम नीतीश भी इन बातों को अच्छे से समझते हैं कि किसके साथ जुड़ने में ज्यादा बेटर है।
और Chirag Paswan की अगर बात की जाए तो मोदी के साथ हर मंच वो साझा करते हुए दिख रहे हैं। बिहार दौरे की बात की जाए तो दरभंगा एम्स में साफ तौर पर वो नरेंद्र मोदी, बिल्कुल, और जमुई की भी बात कर ले, जमुई में उनकी बिरसा मुंडा जयंती पर जब पीएम मोदी गए थे जमुई, उस वक्त भी Chirag Paswan लगातार उनके साथ दिख रहे हैं और लगातार उनके साथ कदम से कदम मिला रहे हैं।
जी बिल्कुल, वहां भी बगल वाली कुर्सी के बगल में वो बैठे नजर आए थे। जी
तो कहीं ना कहीं बहुत ही तगड़ा मैसेज सीधे तौर पर।
बिल्कुल श्रेया जी स्नेहा, ये साफ बातों को जाहिर करता है कि Chirag Paswan मोदी के अभी भी नजदीक है और मोदी के जस्ट बगल वाली सीट में वो बैठा करते हैं और जब भी मीडिया संस्थान से बातचीत करते हैं तो वो मोदी के तारीफों का पुल बांधते ही नजर आते हैं। तो जैसा कि अभी आपने सुना है कि हमने दोनों अभी तमाम मुद्दों पर बातचीत की। हालांकि पशुपति पारस का आवास खाली होने के जस्ट एक दिन बाद ही Chirag Paswan वहां पहुंचते हैं। कहा जाए तो मिठाइयों का डब्बा खुल जाता है और फूलों की माला Chirag Paswan को पहनाया जाता है। इसके साथ ही Chirag Paswan की वो चमक और पशुपति पारस के लिए परेशानी के साथ साथ बड़ा झटका देखने को मिल रहा है, क्योंकि पशुपति पारस जहां अपना आवास खाली कर शांतिपूर्वक है तो वहीं Chirag Paswan दमखम के साथ आवास पर जाते हैं, खूब खुशी मनाते हैं, लोगों को आशीर्वाद देते हैं और ये सारी तस्वीरें सोशल मीडिया पे इस वक्त चर्चे में है। यानी Chirag Paswan जो चाहते थे वो कर दिखाए। अब देखने वाली बात ये हो जाएगी कि पशुपति पारस के अंदर खाने क्या कुछ चल रहा है और अगला कदम क्या वो उठाते, काफी दिलचस्प रहेगा देखना। तब तक के लिए आप यूं ही बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।